तो दोस्तों, ये कहानी है एक साइको किलर की, जो कि क्रिमिनल्स को अपने ट्रैप में फंसा कर कर उनको बहुत ही बुरी तरीके से जान से मार देता है। लेकिन एक दिन कुछ लोग इसके साथ बहुत ही बड़ा फ्रॉड कर देते हैं और अब ये किलर उन लोगों को ढूंढ कर बहुत ही बुरी तरीके से जान से मारता है, जिसको देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे। तो मूवी के शुरुआत में हमें एक आदमी को दिखाया जाता है, जिसका नाम जॉन रहता है, जो कि डॉक्टर से अपने हालत के बारे में बातें कर रहा होता है, जहाँ पर हमें पता चलता है कि जॉन को ब्रेन ट्यूमर है, जिसकी वजह से वो तीन महीने तक ही जी पाएगा, जिसके बाद वो हॉस्पिटल से निकल ही रहा होता है, लेकिन वहाँ पर उसे एक बॉय दिखता है, जो कि एक पेशेंट के सामानों से कुछ चोरी कर रहा था, जिसके बाद सीन कट होता है और हम उसी बॉय को देखते हैं, जो कि एक चेयर के ऊपर बैठा होता है और उसके आँखों में कुछ पाइप सा लगा रहता है और उसके उंगलियों में भी लोहे के स्टिंग्स लगे हुए थे, जिसे देखने में पता चल रहा था कि ये एक ट्रैप है, जिसे उस बूढ़े आदमी ने लगाया था। और तभी हमें वहाँ पर रखे स्पीकर से एक आवाज़ आती है, जिससे हमें पता चलता है कि वही बूढ़ा आदमी किलर है, जो कि उससे कहता है कि तुम एक क्रिमिनल हो, इसलिए मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलना चाहता हूँ, जहाँ पर अगर तुम इस गेम को हार जाते हो तो तुम्हारी दोनों आँखों को निकाल लिया जाएगा और खून के बहने से तुम्हारी मौत भी हो जाएगी। इससे बचने के लिए तुम्हें अपने पास रखे हुए बटन को पाँच बार घुमाना पड़ेगा और इस बटन के हर एक टर्न से तुम्हारी एक एक उंगलियाँ टूटेंगी और इस गेम को जीतने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ साठ सेकंड्स हैं, जिसके बाद वहाँ पर रखा टाइमर स्टार्ट हो जाता है और उसकी आँखों पर लगे हुए पाइप से बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रेशर निकलने लगता है, जिसकी वजह से उसकी आँखों पर बहुत ही ज़्यादा खिंचाव आने लगता है और उसकी आँखें भी बाहर की तरफ़ आने लगती हैं, जिसके बाद वो वहाँ पर रखे हुए बटन को एक बार घुमाता है और इससे उसकी एक उंगली टूट जाती है, जिससे उसे बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। लेकिन यहाँ पर टाइम खत्म होने के साथ ही उसकी आँखों पर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर आने लगता है, जिसके बाद वो उस बटन को एक और बार घुमाता है, जिससे कि उसकी एक और उंगली टूट जाती है और वो इस बार बहुत ही ज़्यादा चिल्लाता है, जिसके बाद वो उस बटन को एक और बार घुमाता है और उससे उसकी एक और उंगली टूट जाती है। लेकिन अब यहाँ पर इतनी ही देर में टाइम भी खत्म हो जाता है और उसकी आँखों पर बहुत ही ज़्यादा प्रेशर लगता है, जिसकी वजह से उसकी दोनों आँखें वहाँ से निकल कर कर एक बॉक्स के अंदर गिरती हैं। अब इसके बाद सीन कट हो जाता है, जिसके बाद हम उसी बूढ़े आदमी को देखते हैं जो कि एक कैफ़े के बाहर बैठ कर कर कुछ काम कर रहा होता है और तभी उसको एक आदमी मिलता है जो कि उसको पहले से जानता था और उस आदमी को चार महीने पहले स्टेज फोर का कैंसर था, जिसकी वजह से वो कब कब मर जाना चाहिए था, लेकिन वो अभी भी ज़िंदा है, जिससे जॉन उस बीमारी के बारे में पूछता है और यहाँ पर वो आदमी जॉन को एक संस्था के बारे में बताता है जिन्होंने उसे ठीक किया था और वो उसका नंबर भी उसको देता है, जिसके बाद जॉन उस नंबर से एक लड़की से बात करता है और वो लड़की उसको मैक्सिको में आने के लिए कहती है, जहाँ पर वो उसका इलाज कर सके, जिसके बाद वो एक फ़्लाइट से मैक्सिको पहुँचता है और यहाँ पर उसको लेने के लिए एक ड्राइवर भी आया था, जिसका नाम डियागो था और वो उसको घुमाते हुए एक घर के आगे छोड़ देता है, जहाँ पर जॉन को एक लड़की मिलती है, जिसका नाम गैब्रियाला होता है, जिससे वो मिलता है, फिर वो जॉन को उसका रूम दिखाती है, जिसके बाद वो सेसिलिया से मिलता है, जिसके बाद वो कुछ लोगों से मिलवाने के लिए उसको लेकर जाती है। और अब यहाँ पर हम इन लोगों का मेडिकल सेंटर देखते हैं और यहाँ पर अब सेसिला जॉन को एक डॉक्टर से मिलाती है, जिसका नाम मटेओ रहता है। और ये इसको बताती है कि कल यही डॉक्टर तुम्हारा ऑपरेशन करेगा। और इसके बाद वो एक नर्स से मिलता है, जिसका नाम वैलेंटीना था। एंड then वो वहाँ पर अब विक्टर से मिलता है, जो कि वहाँ पर अपने गले का इलाज करवाने आया था। और अब यहाँ पर सीन कट होता है, जिसके बाद हम जॉन को अपने रूम के अंदर सोता हुआ देखते हैं। और तभी उसको किसी चीज़ के ठोकने की आवाज़ आती है, जिसकी वजह से उसकी नींद टूटती है और वो उसको देखने के लिए बाहर चला जाता है। अब यहाँ पर उसे एक बच्चा मिलता है, जो कि अपने साइकिल को ठीक कर रहा था और फिर जॉन जाकर उसकी साइकिल ठीक करता है, जिससे कि ये दोनों दोस्त बन जाते हैं। और फिर अगले दिन हम जॉन को देखते हैं, जो कि अपने ब्रेन ट्यूमर का इलाज करवा रहा होता है। और यहाँ पर अब कई घंटे ऑपरेशन चलता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये लोग उसके ब्रेन का ऑपरेशन कर कर उसको ठीक कर देते हैं, जिसके बाद अब उसकी आँख खुलती है, जहाँ पर वो अपने आप को एक बेड के ऊपर पाता है और उसके सामने सिसिलिया भी बैठी रहती है, जो कि उससे कहती है कि तुम्हारा ब्रेन ट्यूमर का ऑपरेशन सक्सेसफुल रहा और अब तुम कुछ महीनों में बिल्कुल ही ठीक हो जाओगे। और अब हमें यहाँ पर पता चलता है कि वो उसके ब्रेन ट्यूमर को ठीक करने के लिए उससे एक लाख डॉलर चार्ज करती है, जिसके बाद वो जॉन को अपने सर को छूने से मना करती है। और अब यहाँ पर सीन कट होता है, जिसके बाद हम जॉन को एक पार्क के अंदर बैठा हुआ देखते हैं और वो यहाँ पर अपना नया ट्रैप बना रहा होता है। और अब इसके बाद जॉन एक शॉप में जा करके वाइन खरीदता है, जिसको वो गैब्रियला को दे सके। और अब यहाँ पर घर पर पहुँचने पर वो देखता है कि उसके पूरे घर को तहस नहस कर दिया गया है और मेडिकल क्लिनिक भी पूरा का पूरा टूटा हुआ है। और अब यहाँ पर उसको कुछ शक होता है, जिसके बाद वो अपने सर के पट्टी को उतारता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि उसका सर का तो कोई ऑपरेशन हुआ ही नहीं है। और अब वो इससे बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और अब यहाँ से वो एक मौत का खेल चालू करने वाला है। और अब यहाँ पर सीन कट हो जाता है, जिसके बाद हम डियागो को देखते हैं, जो कि यहाँ पर टैक्सी ड्राइव कर रहा था। तभी उसके गाड़ी में कोई आकर बैठता है। डियागो के पूछने पर वो उसको हेल में जाने के लिए बोलता है। और अब यहाँ पर सीन कट होता है, जिसके बाद हम डियागो को देखते हैं, जो कि एक रस्सी से बंधा हुआ होता है। और यहाँ पर उसके हाथ में दो बड़े बड़े सर्जिकल ब्लेड थे, जिसके बाद वो उस रस्सी को काटता है। और अब डियागो आगे जाता है तो उसको एक रिकॉर्डिंग टेप मिलता है, जहाँ पर उस टेप से जॉन की आवाज़ आती है और वो कहता है कि मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलना चाहता हूँ। फिर जॉन उससे कहता है कि तुम्हारे हाथ में जो लगा हुआ है वो एक बॉम्ब है, लेकिन तुम इनको कैंसर समझो और इस गेम को जीतने के लिए तुम्हें इस कैंसर को अपने हाथ से काट कर निकालना होगा और इसके लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ तीन मिनट का समय है। और अब टाइमर स्टार्ट हो जाता है, जिसको देखकर डियागो की लिटरली फट जाती है और वो यहाँ से बच के निकलने के लिए रास्ता खोजने लगता है, लेकिन उसका टाइम भी अब खत्म होता जा रहा था और अब वो बहुत ही मुश्किल से अपने हाथ को हड्डियों को काटता है, जिसमें उसे बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था, लेकिन फिर भी वो उसे निकाल करके फेंक देता है और फिर वो अपने दूसरे वाले हाथ को भी बहुत ही मुश्किल से काटता है और उस बॉम्ब को निकाल कर फेंक देता है, जिससे कि उसकी जान बच जाती है। फिर जॉन उसके पास फ़र्स्ट एड किट रखकर कहता है कि तुम ये गेम जीत चुके हो और अब ये लाइफ तुम्हारी है। और अब इसके बाद जॉन किसी से फ़ोन पर बात करता है और उससे कहता है कि हमें कुछ लोगों को ढूंढना है जिसको हमारी सर्विस की सख्त ज़रूरत है। सर्विस से जॉन का मतलब था कि ट्रैप से।
और अब यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है, जिसके बाद हम एक बार को देखते हैं, जहाँ पर कुछ लड़कियाँ डांस कर रही होती हैं। और अब हम यहाँ पर वैलेंटीना को देखते हैं, जो कि एक आदमी से बात कर रही होती है, जिसके बाद वो उसके कार में जाती है, लेकिन तभी उसके पीछे से कोई उस पर अटैक कर देता है और इसमें उस आदमी की मौत ही आती है और तभी पीछे से कोई आता है और उसको किडनैप कर लेता है और यहाँ पर सीन कट हो जाता है, जिसके बाद हम मटायो को देखते हैं, जो कि किसी पेट क्लिनिक में काम कर रहा होता है और यहाँ पर अब कुछ देर के बाद गैब्रिला आती है, जिसके बाद वो मटेओ को पैसा देती है और मटेओ उसके बदले में उसे ड्रग्स देता है। फिर गैब्रिला वहाँ से निकल जाती है और मटेओ वहाँ पर अकेला होता है, लेकिन तभी वहाँ पर कोई आता है और उसको इलेक्ट्रिक शॉक से बेहोश कर देता है, जिसके बाद हम गैब्रिला को एक बार में जाते हुए देखते हैं, जहाँ पर वो बाथरूम के अंदर बैठकर ड्रग्स लेती है और फिर जैसे ही वो बाहर निकलती है वैसे कोई उसको बेहोश कर देता है। और अब यहाँ पर सीन कट होता है, जिसके बाद हम सिसिलिया को देखते हैं, जो कि फ़ोन पर किसी और के साथ फ्रॉड कर रही होती है, जिसके बाद उसको अपने घर में कुछ गड़बड़ लगती है और वो नीचे जाकर कैमरे में देखती है तो उसको पता चलता है कि कोई काला कपड़ा पहने हुए उसके छत पे है और तभी वो उसके ऊपर से कोई चीज़ फेंकता है, जिससे सिसिलिया बच जाती है और वहाँ से भाग जाती है और जाकर अपने गाड़ी में बैठकर उसको स्टार्ट करती है, लेकिन उसके सामने सुअर का मास्क पहने कोई आदमी खड़ा रहता है और फिर तभी कोई पीछे से उसको इंजेक्शन लगाता है, जिससे कि वो बेहोश होने लगती है। फिर हमें यहाँ पर जॉन दिखता है, जो कि अपने साथी के साथ उसको किडनैप कर लिया था और उसकी साथी का नाम यहाँ पर अमेंडा था, जो कि इन तीनों को भी किडनैप कर रखी थी। और अब यहाँ पर सीन कट होता है, जिसके बाद हम इन चारों को देखते हैं, जो कि अपने अपने ट्रैप में फंसे हुए होते हैं, जहाँ पर अमेंडा आती है और सिसिलिया का सारा सामान लेकर के टेबल के ऊपर रख देती है। फिर उस टेबल को इन सबके बीच में लगती है और अब यहाँ पर जॉन आता है, जो कि सिसिलिया से बोलता है कि अब तुमने अपना गेम खेल लिया, अब मेरी बारी है। और अब जॉन वैलेंटीना से कहता है कि सबसे पहले मैं गेम तुम्हारे साथ खेलना चाहता हूँ। अब जॉन गैब्रियाला से कहता है कि तुम्हें अपनी जान बचाने के लिए अपने पैर पर जहाँ मार्क लगा हुआ है उसे तुम्हें काटना होगा और एक पाइप की मदद से तुम्हें अपने ब्लड को एक डब्बे के अंदर भरना होगा, जिसके बाद तुम्हारे गले पर रखा हुआ मशीन बंद हो जाएगा और तुम्हारी जान बच जाएगी। लेकिन ये सब करने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ तीन मिनट का समय है। अगर तुम उस डब्बे को अपने खून से नहीं भर पाओगी तो तुम्हारे गर्दन को काट दिया जाएगा, जिससे कि तुम्हारी मौत ही आएगी। अब इसके बाद जॉन वहाँ से ऊपर चले जाता है, जहाँ पर उसने अपना कैबिन बनाया था। अब वेलेंटीना अपने पैर को काटने के लिए जैसे ही वायर के स्ट्रिंग को उठाती है, वैसे टाइमर चालू ही आता है, जिसे देखकर वेलेंटीना की हालत बहुत ही ज़्यादा खराब ही आती है। और अब वो उस बॉक्स के अंदर रखे हुए बेल्ट को निकालती है और अपने पैर पर लगा लेती है, जिसके बाद वो अपने पैर को काटने के लिए उस वायर को उसके नीचे लगा देती है और अपने पैर को काटने लगती है। लेकिन यहाँ पर उससे उसको बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था, लेकिन अब उसके पास टाइम भी खत्म होता जा रहा था और अब वो उस वायर से अपनी पूरी ताकत से अपने पैर को काटने लगती है, जिससे कि बहुत ही ज़्यादा खून निकल रहा था और उसको बहुत ही ज़्यादा दर्द भी हो रहा था। लेकिन एट the end वो अपने पैर को काट देती है और उसका पैर कटकर नीचे गिर जाता है और अब वो यहाँ पर उस पाइप को अपने पैर में लगाती है ताकि वो उस डब्बे को भर सके और ब्लड भी उसके अंदर भरने लगता है। लेकिन यहाँ पर उसके पास बहुत ही कम टाइम था और उसका खून बहुत ही धीरे धीरे उस बोतल में भर रहा था। लेकिन अब यहाँ पर डब्बे को खून से भरने में टाइम खत्म हो जाता है और टाइम खत्म होने की वजह से वो मशीन चालू हो जाती है, जिसकी वजह से उसका सर कट जाता है और वो बहुत ही बुरी मौत मारी जाती है। और अब ये लोग देखते हैं कि उस शटर के पास एक आदमी आया था, जो कि उस शटर को खोलने के लिए कहता है और अपने पैसे माँगता है, क्योंकि ये आदमी विक्टर था जिसको हमने स्टार्टिंग में देखा था, जो कि यहाँ पर अपने गले का इलाज करवाने आया था और अभी उसके अंदर एक गन लेकर आ जाता है, लेकिन यहाँ पर अमांडा उसके सर पर कुछ मारकर उसको बेहोश कर देती है। फिर उसकी आँख खुलती है तो वो अपने आप को एक चेयर के ऊपर बंधा हुआ पाता है और यहाँ पर जॉन इससे कहता है कि मेरी तरह तुम भी इस फ्रॉड के गेम में फंस गए थे और अब हमारी बारी है। जिसके बाद जॉन विक्टर को कैमरा दिखाता है, जहाँ पर वैलेंटीना की कटी फटी लाश रहती है और इसके बाद अब जॉन अमांडा से कहता है कि अब डियागो की बारी है, जिसके बाद अमांडा जाती है और उसको बेहोश कर देती है और यहाँ पर सीन कट होता है, जिसके बाद हम एक जोकर को देखते हैं और फिर पीछे से डियागो आता है, जहाँ पर वो व्हील चेयर के ऊपर बैठा था और यहाँ पर हम देखते हैं कि उसके गले में कोई डिवाइस लगा हुआ था जो कि बहुत ही डेंजर दिख रहा था। फिर वो जोकर इसके पास आता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि उसके प्लेट के अंदर कुछ सर्जिकल नाइफ और एक रिकॉर्डेड टेप था और अब वो टेप को चालू करता है, जिसमें से जॉन की आवाज़ आती है और वो कहता है कि मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलना चाहता हूँ, जिसमें वो गेम के बारे में समझाता है। वो बोलता है कि तुम्हारे सर के ऊपर जो मार्क लगा हुआ है वहाँ पर तुम्हें कट करना है और अपने ब्रेन के कुछ पार्ट्स को इस एसिड के अंदर डालना है, जिसके बाद ये पूरा मेल्ट हो जाएगा और नीचे की तरफ़ चला जाएगा, जहाँ पर तुम्हारे बेल्ट भी खुल जाएगी और तुम आज़ाद हो जाओगे। लेकिन ये सब करने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ तीन मिनट का समय है और अगर तुम ये नहीं कर पाओगे तो तुम्हारे चेहरे को पिघला दिया जाएगा, जिससे कि तुम्हारी बहुत ही दर्दनाक मौत हो जाएगी। जिसके बाद अब टाइमिंग स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पर डियागो की तो लिटरली फट रही थी और फिर डियागो एक कटर लेता है और अपने सर को कट करने लगता है, जहाँ पर उसे बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था, लेकिन फिर भी वो अपने सर के पार्ट को कट कर लेता है और इसके बाद वो अपना सारा दर्द सहते हुए अपने सर के अंदर से वो पार्ट निकालता है। लेकिन यहाँ तक टाइम बहुत ही ज़्यादा खत्म होता जा रहा था, जिसके बाद वो अपने सर के पार्ट को उस एसिड के अंदर डालता है, जिसके बाद वो मेल्ट भी होने लगता है, लेकिन यहाँ पर टाइम भी बहुत ही तेज़ी से खत्म हो रहा था और उसके मेल्ट होने से पहले ही टाइम भी खत्म हो जाता है, जिसके बाद उसके सर पे लगा हुआ पांक्स उसके अंदर घुस जाता है और वो डिवाइस उसके मुँह पर चिपक जाती है, जिसकी वजह से उसकी बहुत ही दर्दनाक मौत हो जाती है। और अब इसे देखकर पीटर जॉन से कहता है कि मुझे तुम्हारे ऊपर भरोसा है, जिसके बाद जॉन उसको खोलकर आज़ाद कर देता है। और यहाँ पर नेक्स्ट गेम खेलने की बारी अब गैब्रियाला की थी और अब इसके बाद वो जोकर गैब्रियाला के पास आता है, जहाँ पर उससे वो टेप लेती है, जिसमें जॉन उससे कहता है कि मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलना चाहता हूँ। इतना सुनते ही वो टेप को फेंक देती है और पूरी तरीके से घबरा जाती है, जिसके बाद जॉन माइक के थ्रू उससे कहता है कि अब तुम गेम को क्विट नहीं कर सकती हो और फिर वहाँ पर उसकी चैन निकल कर खींचने लगती है, जहाँ पर वो खींचते हुए उसको टांग देती है और फिर उसके आगे उसको एक गोल सा डिवाइस दिखता है, जहाँ पर जॉन उससे कहता है कि तुम्हारे सामने जो डिवाइस है उसके अंदर से रेडिएशन निकलती है, जो कि तुम्हारे स्किन को जला कर रख देंगी। और वो कहता है कि इससे बचने के लिए तुम्हारे पास सिर्फ़ एक ऑप्शन है, जहाँ पर वो उससे बोलता है कि तुम्हारे सामने एक हथौड़ी रखी हुई है, जिसकी मदद से तुम्हें अपने आप को आज़ाद करना है और अगर तुम अपने आप को समय रहते आज़ाद नहीं कर पाओगी तो रेडिएशन तुम्हारे शरीर को पूरा जला कर रख देगा और उससे तुम्हारी बहुत ही दर्दनाक मौत ही आएगी। जिसके बाद वो मशीन चालू हो जाती है और उसका रेडिएशन उसके फेस पर आने लगता है, जिससे कि उसका फेस जलने लगता है और वो बहुत ही चिल्लाने लगती है। फिर वो उस हथौड़े को लेकर के अपने पैर को तोड़ने लगती है ताकि वो आज़ाद हो सके और यहाँ पर अब हीट भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से वो रेडिएशन उसके फेस को जलाने लगता है। लेकिन एट the end वो अपने पैर को तोड़ के वहाँ से आज़ाद हो जाती है और उसका हाथ ऊपर से लटका रहता है और अब उसको लगता है कि वो बच चुकी है, लेकिन वो रेडिएशन वापस से उसके पास आ जाता है और इससे उसका चेहरा और भी तेज़ी से जलने लगता है, जिसके बाद वो अपने हाथ को तोड़ने लगती है ताकि वो वहाँ से आज़ाद हो सके।
एट the end वो अपने हाथ को तोड़कर वहाँ से आज़ाद हो जाती है। और यहाँ पर जॉन उससे कहता है कि तुम ये गेम जीत चुकी हो और अब ये लाइफ तुम्हारी है। लेकिन तभी वहाँ पर जॉन इन दोनों के ऊपर गन तान देता है और इनसे चाबियाँ मांगकर इनको नीचे ले जाने लगता है। जहाँ पर वो सिसिलिया के पास जाता है तो हमें ये पता चलता है कि वो उसका बॉयफ्रेंड है, जिसके बाद वो उसका लॉक खुलवाकर उसको आज़ाद कर देता है। और अब यहाँ पर सिसिलिया जॉन से कहती है कि अब मेरी बारी है, अब मैं तुम्हारे साथ गेम खेलूँगी, जिसके बाद वो उसको अपने ही ट्रैप में फंसा कर उसको लॉक लगवा देते हैं। और यहाँ पर जॉन सिसिलिया से कहता है कि यहाँ पर गैब्रिएला जीत चुकी है और उसको हॉस्पिटल ले जाना होगा, नहीं तो उसकी मौत ही आएगी। लेकिन यहाँ पर सिसिलिया उसके गर्दन को तोड़कर उसको जान से मार देती है और अमेंडा को भी साइड में लॉक लगवाकर उसको हटा देती है। और इसके बाद वो जॉन से कहती है कि अब तुम्हारे साथ इस गेम में तुम्हारा दोस्त खेलेगा, जिसके बाद वो बाहर जाकर उसी छोटे बच्चे को लेके आती है, जिसकी साइकिल को जॉन ने ठीक किया था, जो कि उसका दोस्त भी अब बन चुका था। और यहाँ पर वो उस बच्चे को भी उस लॉक के अंदर लगा देती है, जहाँ पर उसको गेम खेलना था। जिसके बाद विक्टर एक एंकर को खींचता है, जिसकी वजह से सारे सिक्कर्स उसके अंदर जाने लगते हैं। मेरा मतलब चैन, और ये सारा बहुत ही टाइट हो जाता है, जिसकी वजह से दोनों को लेटना पड़ता है। और अब गेम स्टार्ट हो जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि एक नल के ऊपर से वहाँ पर खून आने लगता है, जो कि इन दोनों के फेस पे गिरता है, जिसकी वजह से सांस नहीं ले पाते हैं। और अब यहाँ पर ये देखकर ये दोनों पैसे को लेने के लिए कैबिन के अंदर जाने लगते हैं, जहाँ पर ये पैसे के बैग को जैसे उठाते हैं वैसे वहाँ पर अलार्म बजने लगता है और एक टाइमर भी चालू हो जाता है। और अब यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि जॉन को पहले से पता था कि विक्टर इन लोगों के साथ मिला हुआ है। और अब यहाँ पर माइक से एक आवाज़ आती है, जहाँ पर जॉन इनसे कहता है कि मैं तुम्हारे साथ एक गेम खेलना चाहता हूँ, जिसके बाद वहाँ से गैस निकलने लगती है और अब इस गैस की वजह से इनकी स्किन जलने लगती है। और यहीं पर इस मूवी का एंड आता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको ऐसी वीडियोस पसंद है तो आप हमारे चैनल को चेकआउट कर सकते हैं। Thanks for watching.